Hello everyone, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS. Guys, यहाँ पे आपको सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कराई जाती है और हेल्प की जाती है कि आपको किस तरीके से प्रिपेयर करना है। यहाँ पे आपको आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए कुछ फ्री कंटेंट्स प्रोवाइड किए जाते हैं आपकी प्रिपरेशन के लिए। कहाँ पे आपको यूट्यूब प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आप यूट्यूब पे जब जाएंगे तो आपको वहाँ पे वेरियस प्लेलिस्ट अवेलेबल होंगी, जहाँ पे आपको जो डेली करंट अफेयर्स के लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको उनकी प्रॉपर तरीके से प्लेलिस्ट अवेलेबल होगी। उसी के साथ साथ आपको मंथली प्लेलिस्ट भी मिलेगी करंट अफेयर्स की और ईयरली प्लेलिस्ट भी मिलेगी। और साथ ही जो करंट अफेयर्स डेली बेसिस पे आप लोगों को प्रोवाइड किए जाते हैं उन्हीं की फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पीडीएफ्स भी दी जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल पे। सो गाइज, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा जहाँ से आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आप हमारी सारी पीडीएफ्स का एक्सेस ले सकते हैं। और उसी के साथ साथ गाइज, आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस का। आपको, आपके लिए डेली बेसिस पर एनालिसिस किया जाता है और उसकी आप लोगों को प्लेलिस्ट प्रोवाइडेड है हमारे यूट्यूब चैनल पे ही, अलग-अलग पेपर में प्रोवाइडेड है आप लोगों के कन्वीनियंस के लिए G S one, G S two, G S three and G S four की। उसी के साथ साथ आप लोगों के लिए जी एस के अलग-अलग सब्जेक्ट्स की भी प्लेलिस्ट अवेलेबल है। इकोनॉमिक्स है जैसे सी सैट की आप लोगों के पास प्लेलिस्ट होगी और हिस्ट्री की भी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी जो कि बिल्कुल फ्री होगी, वो आपको यूट्यूब पे ही अवेलेबल होगी। और इन्हीं प्लेलिस्ट में साथ ही साथ नए-नए कंटेंट्स भी रेगुलर बेसिस पे ऐड ऑन किए जाएंगे, जिसके लिए आप लोगों को Jha Sir Academy को रेगुलरली फॉलो करना है और अपनी प्रिपरेशन को एनहांस करना है, राइट। और उसी के साथ साथ गाइज कुछ पेड कोर्सेज भी हैं जो आप लोगों के लिए लाए गए हैं Jha Sir Academy for IAS के द्वारा, जो जिन पेड कोर्सेज को झा सर खुद पर्सनली मेंटोर करते हैं, खुद उसको रिलेट करते हैं। जैसे कि जीएस का प्री प्लस मेंस बैच है गाइस, बिल्कुल जीरो से तैयारी करवाई जा रही है, झा सर खुद तैयारी करवाते हैं, पर्सनल गाइडेंस आपको दी जाती है, प्रॉपर तरीके से आपको अटेंशन प्रोवाइड की जाती है और बिल्कुल बेसिक से आपको तैयारी करवाई जा रही है आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए, राइट। तो आप इन कोर्सेज को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए। जैसे कि एक मेंस का भी आंसर राइटिंग का टेस्ट सीरीज बैच चल रहा है और प्रीलिम्स का भी टेस्ट सीरीज कोर्स चल रहा है गाइज, जो आपको हमारी ऐप पे टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाएंगी। टेन थाउजेंड क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी। वो टेन थाउजेंड क्वेश्चंस आपको कहाँ पे अवेलेबल होंगे? Jha Sir Academy for IAS की वेबसाइट पे भी अवेलेबल हैं और हमारा एक ऐप भी है Jha Sir Academy for IAS, आप अगर डालेंगे तो प्ले स्टोर से आपको वो ऐप मिल जाएगी, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ का एक्सेस भी मिल जाएगा और उसी के साथ साथ इतनी बेहतरीन ऐप है कि आपको वहाँ पे स्टडी टूल्स भी अवेलेबल हैं कि आपकी जो स्टडी है आप उसको ट्रैक कर सकते हैं कि आप कितना टाइम इफेक्टिवली स्टडी कर रहे हैं। तो इस ऐप को गाइस ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा और डाउनलोड कीजिएगा और वेबसाइट भी अवेलेबल है उस वेबसाइट पे भी आप जाके सब कुछ एक्सेस कर सकते हैं जो कि ऐप पे अवेलेबल है, right. So guys, Jha Sir Academy को रेगुलरली फॉलो करते रहिएगा।
तो स्टार्ट करते हैं। बढ़िया, बहुत बहुत स्वागत है भाई सभी विद्यार्थियों का। कॉम्बिनेशंस हम पढ़ रहे थे। शंकर जी नमस्कार, गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। कॉम्बिनेशंस ही हम कंटिन्यू करेंगे। देखिए, कल मैंने आपको ये बताया था कि कोलिनियर और नॉन कोलिनियर से लाइंस कैसे आप बना सकते हैं। आज हम बात करेंगे कोलिनियर और नॉन कोलिनियर पॉइंट से ट्राइंगल कैसे बनेगा। अब ट्राइंगल बनाने के लिए आप इस बात को समझते होंगे कि ट्राइंगल बनाने के लिए आपको तीन पॉइंट्स होने चाहिए आपके पास। तीन पॉइंट से मिलकर क्या बनता है भाई, ट्राइंगल बनता है। तो आपको तीन पॉइंट सिलेक्ट करने जब भी ट्राइंगल बनाना है। और आपको ये भी पता है कि अगर तीनों पॉइंट कोलिनियर होंगे तो ट्राइंगल नहीं बनेगा, अगर तीनों पॉइंट एक ही लाइन में है तो ट्राइंगल नहीं बन सकता है, है ना। तो ये दो बातें आपको याद रखनी है कि किससे बनेगा ट्राइंगल। ट्राइंगल बनेगा बेटा तीन पॉइंट से, और तीनों पॉइंट कोलिनियर नहीं होने चाहिए, है ना। अब मैं आपको कंडीशंस देता हूं, समझिएगा। जैसे सबसे पहले बेटा जी आपको दिया हुआ है चार non collinear points, non collinear और पांच कोलिनियर, मतलब पांच पॉइंट एक ही लाइन में है और चार पॉइंट ऐसे हैं कोलिनियर नहीं है, एक लाइन में नहीं है। तो टोटल कितने ट्राइंगल बनेंगे? मैं चाहूंगा पहले आप लोग ट्राई कर लो, <coughs> इसके बाद मैं आपको बताता हूं। कोई दिक्कत नहीं मीरा जी, कोई दिक्कत नहीं, गुड इवनिंग। अभी तो हमने स्टार्ट ही किया है। <coughs> हाँ जी बेटा, आया कोई आंसर? कोई आंसर नहीं किसी बच्चे का। अब देखो बेटा, सबसे पहले, सबसे पहली चीज ये कि तीन पॉइंट सिलेक्ट करने हैं ट्रायंगल बनाने के लिए। मैं आपको न्यू पेज पे समझाता हूं कि चार आपके पास नॉन कोलिनियर पॉइंट हैं और पांच क्या है, एक ही लाइन में है, है ना, पांच एक ही लाइन में है। अब यहां पर सीधी सीधी बात है कि तीन पॉइंट मैं कैसे सिलेक्ट करूंगा, तीन पॉइंट आपको सिलेक्ट करने हैं। देखो, या तो मैं तीनों पॉइंट इधर से ले लूं, मतलब फोर सी थ्री, तीनों पॉइंट यहां से ले लूंगा मैं फोर सी थ्री, या फिर मैं ये कर सकता हूं प्लस दो पॉइंट इधर से, मतलब फोर सी टू इंटू एक पॉइंट इधर से, मतलब फाइव सी वन प्लस, यहां मैं ऐसा कर सकता हूं दो पॉइंट इधर से फाइव सी टू इंटू एक पॉइंट इधर से, मतलब फोर सी वन। क्या मैं सारे के सारे तीनों पॉइंट यहां से ले सकता हूं? तो आप कहोगे सर ऐसे कैसे ले लोगे, तीनों पॉइंट अगर यहां से लोगे तो, तो ट्राइंगल बनेगा ही नहीं, क्योंकि एक कंडीशन ये भी हो सकती थी ना फाइव सी थ्री, पर यहां से अगर आपने तीनों पॉइंट लिए तो ट्राइंगल नहीं बनेगा। राकेश जी बोल रहे हैं सेवेंटी फोर, ठीक है राकेश जी। अब मेरी बात को समझो, four C three is equal to कितना हो जाएगा बेटा जी, ये हो जाएगा चार। फोर सी टू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार तिया बारह बटा दो छः, छः गुणा पाँच। फाइव सी टू कितना हो जाएगा, दस गुणा चार, तो चालीस, बिल्कुल सही, चौहत्तर आंसर एकदम सही है राकेश जी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कि मैं तीनों पॉइंट या तो यहां से ले लूंगा, या एक पॉइंट इधर से तो दो पॉइंट इधर से, या दो पॉइंट इधर से तो एक पॉइंट इधर से, बाकी तीनों पॉइंट यहां से तो मैं ले नहीं सकता, कोलिनियर तीन पॉइंट से ट्राइंगल नहीं बनेगा, ये चीज मैंने आपको अभी अभी बताई है। बोलो बेटा जी, बात समझ में आ रही है क्या सभी विद्यार्थियों को मेरी? ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। छह है नॉन कोलिनियर और पांच है बेटा जी कोलिनियर, बोलो कितने ट्राइंगल्स बनेंगे?
कितने त्रिभुज बनेंगे? हाँ जी, कौन बच्चा करके बता रहा है? छह नॉन कोलिनियर हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः, और पांच कोलिनियर, एक दो तीन चार पाँच, कितने ट्रायंगल्स बनेंगे? ये आपका सवाल है। देखिएगा बेटा, छह नॉन कोलिनियर पॉइंट, तो या तो मैं तीनों पॉइंट इधर से ले लूंगा तो सिक्स सी थ्री, एक पॉइंट इधर से दो इधर से, मतलब six C one into five C two, या फिर दो इधर से एक इधर से <coughs> six C two into five C one, बस इतनी कंडीशन। सिक्स सी थ्री की वैल्यू क्या होगी, छः गुणा पाँच गुणा चार, तो ये हो जाएगा बीस, ये हो जाएगा छः गुणा दस प्लस ये हो जाएगा छः गुणा पाँच बटा दो, पंद्रह गुणा पाँच, तो भैया बीस प्लस आठ अस्सी, one hundred fifty five, sorry one hundred fifty five आपके क्वेश्चन का क्या यही आ रहा है बेटा, बताना जरा। वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव, ये हो गया अस्सी, अस्सी और ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव। हाँ जी बोलो, ठीक है। ट्राइंगल वाला केस आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कैसे ट्राइंगल बनेंगे, कितने ट्राइंगल बनेंगे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं नेक्स्ट क्वेश्चंस देख लेता हूँ क्या है।
क्वेश्चन है बेटा जी कि व्यक्ति के छह फ्रेंड्स हैं, व्यक्ति के छह दोस्त हैं। In how many ways, in how many ways he can invite, he can invite one or more. कितने तरीकों से वो एक या अधिक को बुला सकता है, निमंत्रण दे सकता है, ये आपका सवाल है। मेरे पास कमेंट्स बहुत लेट लेट आ रहे हैं। अनुष्का जी बोल रहे हैं रिपीट करने को। बेटा जी रिपीट कौन सा, यही वाला करना है क्या? देखो ये वाले में क्या था कि ट्राइंगल के लिए तीन पॉइंट सेलेक्ट करने, तो या तो मैं तीनों पॉइंट इधर से ले लूंगा नॉन कोलिनियर में से, तो छह पॉइंट में से तीन सेलेक्ट करने के तरीके होते हैं सिक्स सी थ्री। अगर एक पॉइंट इधर से ले लूं तो दो पॉइंट इधर से ले लूं, मतलब सिक्स सी वन, छह में से एक को सिलेक्ट करने के तरीके सिक्स सी वन, पांच में से दो को सिलेक्ट करने के तरीके फाइव सी टू। फिर छह में से अगर दो सिलेक्ट करने तो six C two into five C one, एक पॉइंट इधर से, है ना, बस इतने ही। फर्स्ट वाला बेटा जी सेम था, जैसे यहां पर चार पॉइंट ये थे और पांच पॉइंट ये थे, तो ट्राइंगल बनाने के लिए या तो मैं चार में से तीनों ले लूं तो फोर सी थ्री, या फिर दो पॉइंट इधर से लूंगा तो एक पॉइंट इधर से, मतलब four C two into five C one, या फिर दो अगर इधर से लूंगा तो एक इधर से, मतलब five C two into four C one. तीनों इधर से लेने पे काम बनेगा नहीं, है ना, तो ये सेम थी कंडीशन। हाँ जी, ये वाला सवाल आप करके बताओ बेटा, इस सवाल से हम कुछ इंटरेस्टिंग सीखेंगे, इस क्वेश्चन से आप कुछ इंटरेस्टिंग सीख सकते हैं, बताइएगा। हाँ जी, छह फ्रेंड हैं तो वो एक या एक से ज्यादा को इनवाइट कैसे करे वो? <clears throat> 63, बहुत बढ़िया मीरा जी, शंकर जी बहुत बढ़िया। भाई मैं जहां तक समझ पा रहा हूं आप लोगों ने जरूर ऐसा किया होगा कि एक को इनवाइट करने का तरीका है सिक्स सी वन, अगर वो सिर्फ एक को बुलाए, प्लस दो को इनवाइट करने का तरीका है बेटा जी सिक्स सी टू, अगर वो तीन को इनवाइट करेगा तो सिक्स सी थ्री, चार को इनवाइट करेगा सिक्स सी फोर, पांच को इनवाइट करेगा सिक्स सी फाइव, अगर छह के छह को इनवाइट करेगा तो सिक्स सी सिक्स। क्या आप लोग ऐसा ही कर रहे हो? हाँ जी, यही किया शंकर जी और मीरा जी आप लोगों ने, है ना? तो हाँ बिल्कुल 63 आंसर एकदम सही है। चलो सिंप्लीफाई करते हैं, ये हो गया छः है ना। ये सिक्स सी टू ये कितना हो जाएगा, छह गुणा पांच तीस बटा दो, ये हो गया पंद्रह। सिक्स सी थ्री छह गुणा पांच गुणा चार ये हो गया ट्वेंटी। सिक्स सी फोर किसके बराबर, ये पंद्रह। ये सिक्स सी फाइव कितना हो जाएगा भैया, छह हो जाएगा और ये वन हो जाएगा। तो ऐड करेंगे पंद्रह और छह हो गया इक्कीस, इक्कीस और बीस इकतालीस, इकतालीस और पंद्रह हो जाएगा अपना कितना फिफ्टी सिक्स प्लस सिक्स अगर आप करेंगे तो हो जाएगा सिक्सटी टू प्लस वन कितना हो गया सिक्सटी थ्री हो गया। ये आपके क्वेश्चन का आंसर है, बिल्कुल सही है। पर मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूं बेटा जी, एक चीज और मैं समझाना चाहता हूं। आपने अगर बायनोमियल थ्योरम पढ़ा है, बिल्कुल मीरा जी बहुत बढ़िया, अगर आपने बायनोमियल थ्योरम पढ़ा है द्विपद प्रमेय, तो आपने पढ़ा होगा a plus b to the power n क्या होता है, तो आप कहोगे सर a की पावर n b की पावर जीरो एन सी जीरो। फिर आप कहोगे sir n C one a की power n minus one b की पावर वन। फिर आप कहोगे sir n C two a की power n minus two b की पावर टू। फिर एन सी एन तक जाती है बात, शायद ये वाला छुप गया होगा, मैं इसको अलग से लिख देता हूं कि बात कहां तक जाती है, बात जाती है बेटा एन सी एन ए की पावर जीरो बी की पावर एन तक जाता है ये, है ना, ये डॉट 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 यहां तक। ये बायनोमियल थ्योरम है, ये द्विपद प्रमेय होता है ना। अब अगर मैं यहां ए और बी की जगह बेटा वन और वन रख दूं, अगर a is equal to b is equal to मैंने वन रखा, तो आप कहोगे सर ये तो हो गया left hand side two to the power n, a और बी वन है तो वन की पावर कुछ भी तो वन ही होता है, तो बचेगा क्या n C zero plus n C one plus n C two plus so on up to कहां तक एन सी एन तक। और ये बड़ा महत्वपूर्ण फॉर्मूला है, टू की पावर एन बराबर एन सी जीरो से लेके एन सी एन तक, ये बड़ा महत्वपूर्ण फॉर्मूला है आपके सामने, है ना। कैसे आप इसे यूज कर सकते हैं, देखिए मैं आपको बेटा जी समझाता हूं, मैं आपको समझाता हूं, बहुत ध्यान से समझिएगा। फॉर्मूला भी मैं अच्छे से बता रहा हूं कि टू की पावर एन जो है वो n C zero plus n C one plus so on up to कहां तक एन सी एन तक होता है। मतलब आपसे कहा गया कि छह मित्रों को निमंत्रण देना है, तो सिक्स सी जीरो से लेके six C one and so on up to six C six की वैल्यू क्या होती, ये टू की पावर सिक्स होती। मतलब इन सभी का जो टोटल आएगा वो कितना, टू की पावर सिक्स मतलब सिक्सटी फोर। पर हमें एन सी वन से चाहिए, मतलब सिक्स सी वन से तो चाहिए, कम से कम एक को तो बुलाना है। तो सिक्स सी जीरो की वैल्यू क्या होती है वन प्लस सिक्स सी वन से लेके कहां तक सिक्स सी सिक्स तक, ये चीज आपको चाहिए थी। तो एक उधर जाके घट गया तो बेटा जी आंसर क्या आ गया, तिरसठ आ गया। बोलो हाँ या ना। तो अगर आपको फॉर्मूला पता है तो आप काम बहुत ज्यादा जल्दी कर सकते हो, काम आप बहुत ज्यादा जल्दी कर सकते हो।
जैसे मैं आपसे कहूं कि आठ मित्रों को निमंत्रण देना है, आठ मित्रों में से कम से कम एक, कम से कम एक को निमंत्रण देने के कितने तरीके, तो आप क्या करोगे बेटा, two to the power eight minus one, two to the power eight कितना हो जाएगा ये बेटा जी, दो सौ छप्पन माइनस एक, तो आंसर क्या आ गया, टू फिफ्टी फाइव आ गया। अगर आप लिख के करते तो फिर आपको बहुत टाइम लगता, eight C one, eight C two, eight C three चलते चलते तो बहुत लंबा हो जाएगा। तो आप डायरेक्ट क्या कर दोगे, two to the power eight minus one, है ना। बोलो जी, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया, आते हैं बेटा जी नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आप समझिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। सवाल है कि एक बच्चा है, a student have to answer ten questions, दस क्वेश्चंस आंसर करने हैं, at least four from paper A and four from paper B. Paper A से भी चार, कम से कम चार, और पेपर बी से भी कितने, कम से कम चार चार क्वेश्चंस को उसको आंसर करना है। पेपर ए में आपसे कहा जा रहा है कि छह क्वेश्चन है, ए में छह क्वेश्चन है और बी में कितने, सात क्वेश्चन है। बच्चे को दस सवाल का जवाब देना है, कम से कम चार क्वेश्चन ए में से भी हल करने हैं, कम से कम चार क्वेश्चन बी में से भी हल करने हैं। तो बताइएगा टोटल कितने तरीके हैं ये पेपर को हल करने के बेटा जी।
266 शंकर जी का आंसर आया, ठीक है। देखो अगर आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो बेटा अब सबका आंसर आ जाना चाहिए, अब किसी को कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। दस क्वेश्चन है तो छह में अब देखो या तो ऐसा होगा कि पेपर ए और पेपर बी से चार इधर से छह इधर से, या फिर ए और बी दोनों में से पांच पांच करेगा, या फिर ए और बी में से इधर से छह और इधर से चार करेगा। यही कंडीशन है, इसके अलावा तो कुछ और हो ही नहीं सकता। बोलो, तीन ही कंडीशन बनेंगी, इनके अलावा और कुछ हो ही नहीं सकता। सारी की सारी पॉसिबिलिटी है। अब मैं ऐसा नहीं कर सकता कि तीन इधर से और सात इधर से, ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि ए में से कम से कम चार तो आपको लेने ही हैं, ठीक है ना, कम से कम चार तो आपको बेटा जी लेने ही है। तो अब आप करो simplify, six C four into seven C six, six C five, seven C five, six C six into seven C four, इतने तरीके हैं। चलिए हल करेंगे। सिक्स सी फोर हो जाएगा छह गुणा पांच, तीस बटा दो पंद्रह इंटू सात प्लस छह गुणा सात चौक अट्ठाईस बटा दो, अट्ठाईस बटा फोर्टीन आएगा, ये हो जाएगा one into seven, seven six jar forty two, तो सात में पैंतीस, ये निकल के आएगा, है ना। आप सभी को सिंप्लीफाई करो, ये हो रहा है बेटा एक सौ पाँच, ये हो रहा है बेटा जी चौरासी और ये हो रहा है पैंतीस, है ना। तो पहले पाँच और पाँच दस और चार चौदह, एक आया हासिल, चार आठ चार बारह, दो एक आया हासिल, टू ट्वेंटी फोर आ रहा है क्या? टू ट्वेंटी फोर आना चाहिए। बोलो शंकर जी, ये आंसर निकल के आना चाहिए। किसी बच्चे को डाउट आ रहा है तो भाई पूछो। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाएं। अगला सवाल देखते हैं।
सिक्स इंटू ट्वेंटी वन होगा यहां पर। अच्छा एक बार चेक कर लेते हैं, ये बीच वाले का ही आप बोल रहे होगे शायद। ये तो हो जाएगा six into seven C five, सात गुणा छः बटा दो ही आएगा बस। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो आप, ये ट्वेंटी वन आएगा, एक सौ छब्बीस हो जाएगा। एकदम सही कह रहे हो आप, एकदम सही कह रहे हो। वो मैंने सेवन सी उसकी थ्री की वैल्यू रख दी थी, हाँ कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सिंप्लीफाई करेंगे वन ट्वेंटी सिक्स, तो ये हो गया इकाई अंक आ गया छः, एक आया हासिल, तो चार पाँच छः टू सिक्सटी सिक्स, एकदम सही है, दो सौ छियासठ आंसर एकदम सही है, बढ़िया। मीरा जी देखो दोबारा समझ लेते हैं कि छः और सात सवाल हैं, तो ए में से अगर चार करेगा तो छः में से चार, बी में से छः करेगा तो सात में से छः, वैसे ही पाँच पाँच करेगा तो six C five seven C five, अगर ए में से छः लिए तो छः में से छः सवाल हल करने का सिक्स सी सिक्स और सात में से चार करने का सेवन सी फोर, है ना, बस बिल्कुल सही है, टू सिक्सटी सिक्स आंसर एकदम सही आ रहा है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये है सिक्सटीन क्लर्क सिलेक्ट करने हैं, सिक्सटीन क्लर्क आपको क्या करने हैं, सिलेक्ट करने हैं। ट्वेंटी एप्लीकेशंस आए हैं टोटल, ट्वेंटी एप्लीकेशंस आए हैं, ठीक। उन ट्वेंटी एप्लीकेशंस में से अगर आपको सोलह क्लर्क सिलेक्ट करने हैं, जिनमें से गिवन है कि चार को तो सिलेक्टेड ही है, four of them are selected, four of them are selected, कि चार उनमें से ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं, चार तो मतलब फिक्स है कि इन चारों को तो करना ही करना है, बाकी बीस एप्लीकेशन में से टोटल आपको सोलह चाहिए, चार जिनमें से कंफर्म है कि ये चार तो आपको चाहिए चाहिए, तो टोटल कितने तरीके हैं बेटा जी, टोटल कितने तरीके हैं ये आपको कैलकुलेट करके बताना है।
कोई आंसर? अब भाई अगर चार सिलेक्टेड हैं ही हैं, बीस में से चार सिलेक्टेड हैं, तो मतलब सोलह में से आपको बारह ही सिलेक्ट करने हैं। सोलह में से बारह सिलेक्ट करने हैं कि सोलह कैंडिडेट टोटल चाहिए थे, जिसमें चार तो ऑलरेडी सिलेक्ट हो गए, तो बारह चाहिए कितने में से, बीस में से, सॉरी सोलह में से, जो कि सोलह सी चार के बराबर होगा, जो कि सोलह गुणा पंद्रह गुणा चौदह गुणा तेरह बटा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, तो चार घटा तीन घटा दो, सिंप्लीफाई करेंगे बेटा जी अठारह सौ बीस आंसर आ जाएगा। बोलो, किसी बच्चे को डाउट तो नहीं आ रहा भाई? रिपीट करें। देखो शंकर जी, टोटल बीस कैंडिडेट थे जिसमें से चार कम हो गए, सोलह चाहिए थे उसमें से भी चार कम हो गए, मतलब अब आपको सोलह में से बारह ही चाहिए है। सोलह में से बारह तो मतलब सिक्सटीन सी ट्वेल्व। अब N C R N C N minus R के बराबर होता है, तो सोलह सी बारह जो होगा सोलह माइनस बारह मतलब सिक्सटीन सी फोर के बराबर। अब सिक्सटीन सी फोर की वैल्यू आप जानते हो कैसे निकालनी है कि अपॉन में फोर है तो चार टर्म्स तक आप गुणा करोगे, सोलह पंद्रह चौदह तेरह अपॉन में चार तीन दो और एक, बस सिंप्लीफाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। अब जब मैंने सिंप्लीफाई किया, यहाँ चार बचा, यहाँ पांच बचा, तो तेरह सत्ते क्या हो गया इक्यानवे, इक्यानवे गुणा बीस तो ये मौखिक हो रहा है, इक्यानवे गुणा दो नौ दूनी अठारह, और ये अठारह सौ बीस मौखिक हो जाएगा काम। अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए देखिएगा, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चंस के ऊपर आते हैं। सवाल है, अब मैं फंडामेंटल लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन के ऊपर सवाल बनाऊंगा। How many three digit even numbers can be formed बिल्कुल कर सकते हैं कैलकुलेशन आप जी कैसे ही कर लो ना, मल्टीप्लाई आप कहीं से कैसे ही कर लो, वो आपके ऊपर है। पांच गुणा चार हो गया बीस, बीस गुणा सात करेंगे तो एक सौ चालीस गुणा तेरह करेंगे तो ये आपका आंसर सेम ही निकल के आएगा। जैसे भी आपको करना वैसे करो। Three digit even numbers can be formed. अगर आपके पास डिजिट है फ्रॉम डिजिट्स वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, इन अंकों का उपयोग करके तीन अंक की कितनी सम संख्याएं बनाई जा सकती हैं? तीन अंक की कितनी सम संख्याएं बनाई जा सकती हैं? हाँ जी भाई देखो, एक दो तीन, तीन जगह है आपके पास भरने के लिए। लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन में लगा रहा हूं। आप कहोगे सर आखिरी स्थान को भरने के हमारे पास सिर्फ तीन तरीके हैं, बोलो हाँ या ना? आखिरी स्थान को भरने के सिर्फ हमारे पास तीन तरीके हैं। पहली जगह को भरने के कितने तरीके? तो आप कहोगे सर पहली जगह को भरने के एक दो तीन चार पांच छह, छह में से कोई भी पांच नंबर आ सकते हैं। छह में से कोई भी पांच नंबर, क्यों? क्योंकि एक नंबर इधर ऑलरेडी मैं भर चुका हूं ना, एक नंबर मैं ऑलरेडी बेटा जी फिल कर चुका हूं, तो पांच तरीके। फिर आप कहोगे सर दो नंबर फिल कर दिए तो अब इधर भरने के चार तरीके, तो टोटल हो जाएंगे सिक्सटी। टोटल कितने हो जाएंगे? सिक्सटी हो जाएंगे। देखो आप समझो इस बात को, मैं आपको और अच्छे से समझाता हूं कि लास्ट में तीन कैसे। शंकर जी देखो, इस जगह को भरने कितने तरीके, या तो इवन नंबर के लिए लास्ट में टू आ सकता है, या तो फोर आ सकता है, या तो सिक्स आ सकता है। आखिरी जगह को भरने के कितने तरीके? मेरे पास तीन तरीके हैं। मैं दोबारा आपको समझा रहा हूं। आखिरी जगह को भरने के बेटा जी तीन तरीके कैसे हैं, क्योंकि इवन नंबर तो तभी बनेगा, सम संख्या तो तभी बन सकती है जब आखिरी में या तो दो हो, या तो चार हो, या तो छह हो। इवन नंबर जो गिवन है दो चार छह, हालांकि आठ और जीरो भी आ सकता है, पर आठ और जीरो गिवन नहीं है यहाँ पे। तो आखिरी जगह को भरने के तीन तरीके। अब जो नंबर इधर आ गया वो नंबर अब बाकी कहीं पर भी नहीं आ सकता। देखो बात समझ में आ रही है कि नहीं? <clears throat> जो नंबर इधर आ गया बाकी कहीं भी नहीं आ सकता।
तो इधर एक नंबर जो फिक्स हो गया तो इधर कितने आ सकते हैं, छह में से पांच, और इधर कितने आ सकते हैं बचे चार, तो टोटल सिक्सटी। अब देखो आप ऐसा करो, तीन डिजिट का नंबर बनाना है तो मैं इधर पे टू फिक्स कर देता हूं, इधर पे एक जगह मैंने फिक्स कर दी, इधर पे क्या आएगा, टू ही आएगा। तीन इवन नहीं, नहीं बेटा आप समझे नहीं बिल्कुल मीरा जी, दो चार छह इवन नंबर है तो कितने हो गए, पॉसिबिलिटी कितनी हो गई, नंबर ऑफ वेज, इस जगह को भरने के कितने तरीके हैं, इस जगह को भरने के तीन तरीके हैं, या तो दो आएगा या तो चार आएगा या तो छह आएगा, तरीके की बात हो रही है। तीन इवन नंबर बिल्कुल नहीं है, पर इस जगह को भरने के तरीके तो तीन है ना। देखो आप ऐसे समझो, एक दो तीन चार पांच छह, मैं आपसे पूछूं, जैसे स्टार्टिंग से समझते हैं, या नंबर के पहले मैं नंबर फॉर्मेशन के ऊपर आता हूं, पहले मैं आपको नंबर फॉर्मेशन अच्छे से बता दूं। नंबर फॉर्मेशन आप समझो, आपसे मैं पूछूं कि कितने डबल डिजिट नंबर होते हैं, डबल डिजिट कितने नंबर होते हैं, दो अंक की टोटल कितनी संख्याएं होती हैं, तो हर बच्चा ये जानता है कि सर डबल डिजिट नंबर दस से स्टार्ट होता है, निन्यानवे तक जाते हैं, अगर हम टोटल करेंगे तो टोटल नब्बे नंबर होते हैं डबल डिजिट, दस से लेके नाइन्टी नाइन तक। पर लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन लगाऊं तो डबल डिजिट, अब आपको पता है नंबर्स बनाने के लिए हमारे पास zero one two three four five six seven eight और नाइन, टोटल हमारे पास दस डिजिट होते हैं। पर पहले स्थान पर जीरो नहीं आ सकता, पहले स्थान पर जीरो नहीं आ सकते। मैं बिल्कुल सत्यप्रकाश जी मैं बता रहा हूं, तो भी चलेगा, बिल्कुल चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उसमें, बिल्कुल चल जाएगा, क्योंकि उसमें ना पॉसिबिलिटी वहां पर जीरो था नहीं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो मैं ये बोल रहा था कि पहले वाली जगह पे जीरो नहीं आ सकता, पहले स्थान को भरने के नौ तरीके पर, दूसरी जगह पे दसों में से कोई भी अंक आ सकता है, दूसरी जगह को भरने के दस तरीके, तो टोटल नब्बे डबल डिजिट नंबर होते हैं। मैं ट्रिपल डिजिट की बात करूं तो आप कहोगे सर ट्रिपल डिजिट, तो ट्रिपल डिजिट पहली जगह पे आप जीरो नहीं ले सकते, तो दस में से पहली जगह को भरने के नौ तरीके हैं, पर दूसरी जगह पे कोई भी दस अंक आ सकते हैं, तीसरी जगह पे भी कोई भी दस अंक आ सकते हैं, तो टोटल नौ सौ डबल ट्रिपल डिजिट नंबर होते हैं। आप चाहो तो टोटल कर लो, सौ से लेके नौ सौ निन्यानवे तक टोटल नौ सौ नंबर्स होते हैं। नंबर के फॉर्मेशन में आपको एक बात याद रखनी कि आगे वाली जगह पे क्या नहीं आता, जीरो नहीं आता। पर अगर आपको डिजिट्स दे दी उसने one two three four five six, मतलब आप इन्हीं में से डिजिट उठा सकते हो, मतलब आप एक डिजिट को दोबारा नहीं ले सकते, क्योंकि मैं बनाने को तो मैं ट्रिपल टू ये भी तो एक इवन नंबर है ना। उसने क्या बोला, तीन अंक की सम संख्याएं कितनी बनेंगी, तो ट्रिपल टू भी तो है, पर टू एक ही बार तो दिया, आप उसे तीन तीन बार थोड़ी ना लिखोगे। अगर इन्हीं अंकों का आपको उपयोग करना है तो आप ट्रिपल टू तो बना ही नहीं सकते, बिल्कुल नहीं बना सकते ट्रिपल टू। तो तीन अंक की संख्याएं बनाने के लिए आखिरी स्थान को भरने के तरीके कितने हैं, आखिरी स्थान को भरने के तरीके कितने, तो आप कहोगे सर आखिरी स्थान को भरने के तीन तरीके हैं। कौन से कौन से हैं, तो आप कहोगे सर या तो दो आएगा, या तो चार आएगा, या तो छह। आखिरी स्थान को भरने के तरीके हैं तीन। अब मैं कहूंगा चलो ठीक है, ये जगह तो भर गई, एक जगह हमारी भर गई, कोई भी एक दो चार या छह में से कोई भी एक नंबर इधर आ चुका है, कोई भी एक ही तो नंबर आएगा। तो आगे वाले स्थान को या इस स्थान को भरने के कितने तरीके, तो आप कहोगे सर किसी को भी पहले किसी को भी बाद में भर दो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। छह अंक हैं, एक इधर आ गया तो बचे पांच अंक, फिर एक और इधर आ गया तो बचे चार अंक। किसी को भी कहीं भी लिखो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आंसर आपका क्या आएगा बेटा जी, सिक्सटी आएगा, है ना। देखो आप वेरीफाई भी कर सकते हैं, जैसे आखिरी में मैंने दो फिक्स कर दिया, आखिरी में मैंने क्या कर दिया, अगर दो फिक्स कर दिया तो कितने नंबर बनेंगे, पांच गुणा चार गुणा आखिरी पे दो फिक्स कर दी, एक वैल्यू फिक्स करिए तो बीस नंबर ये बनेंगे, बीस नंबर वो बनेंगे जिनमें आखिरी में चार आएगा और बीस नंबर वो बनेंगे जिनमें आखिरी में छह आएगा। हालांकि मैंने पूरी की पूरी पॉसिबिलिटीज लेके आपको करके बता दिया है, है ना। बिल्कुल राकेश जी, अगर जीरो भी होता तो मैं आपको बताता हूं। चलो आपके पास है जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, ये है। अगर जीरो भी होता, आपको ट्रिपल डिजिट बनाना है, तो आखिरी जगह को भरने कितने तरीके, तो आप कहोगे सर जीरो, दो, चार और छह, आखिरी जगह को भरने के चार तरीके। कौन से कौन से, जीरो भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, चार भी आ सकता है, छह भी आ सकता है। ठीक, अब इसके बाद पहली जगह को भरने कितने तरीके, अब पहली जगह को भरने कितने तरीके हैं, मैं आपको ध्यान से समझना कि आखिरी जगह को भरने के चार तरीके पर पहली जगह को भरने कितने तरीके हैं। ऐसे होगा कि जीरो का केस आपको अलग से सॉल्व करना पड़ेगा, जीरो का केस बेटा जी आपको अलग से सॉल्व करना पड़ेगा। छोटा सा कारण है इसका, मैं आपको समझाता हूं कि अगर आखिरी में जीरो आ गया, मतलब आखिरी जगह को भरने के कितने तरीके हो गए, आखिरी जगह पे एक डिजिट हमने फिक्स कर दी, आखिरी में क्या ले लिया अपन ने, जीरो फिक्स कर दिया यहाँ पे, है ना, एक जगह एक ही पॉसिबिलिटी। अगर मैंने जीरो यहाँ पे फिक्स किया तो अगर जीरो इधर है तो बाकी बचे आपके पास छह अंक और इधर बचे कितने, पांच अंक, तो ये हो जाएंगे तीस पॉसिबिलिटी।
अगर जीरो मैंने इधर फिक्स कर दिया तो इसको भरने, क्योंकि जीरो तो हमने ले लिया, यहां पे फिक्स कर दिया, तो छह तरीके पांच तरीके ये। अब अगर इधर जीरो नहीं होता, अगर इधर पे मैं जीरो नहीं ले रहा, जीरो मैं कहीं और रख रहा हूं, इन दो जगह में से मैं कहीं और जीरो रख रहा हूं, तो इधर इवन नंबर की पॉसिबिलिटी, जीरो के केस तो मैंने देख ली कि आखिरी में जीरो आएगा तो तीस नंबर बनेंगे, पर अगर इधर जीरो के अलावा दो, चार या छह आएगा तो इधर तीन, तो एक नंबर इधर आ चुका है। अब पहले वाले जगह पे ना तो जीरो आ सकता, जीरो तो आ ही नहीं सकता, और जो नंबर मैंने इधर ले लिया आखिरी जगह पे वो भी नहीं आ सकता, ना तो इस जगह पे जीरो आ सकता, ना वो नंबर आ सकता दो, चार और छह में से जो मैंने यहां पर रख दिया है। तो सात नंबर में से दो नंबर हटाओगे तो इधर बचा पांच। पर अब जीरो इधर नहीं आ सकता, पर इधर तो आ सकता है, तो फिर से बचे कितने पांच, क्योंकि दो जगह सात नंबर्स थे, सात में से एक नंबर इधर आ गया, एक नंबर इधर आ गया, तो बचे कितने पांच, तो कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव ये हो जाएंगे। तो भैया सही आंसर एक सौ पांच आएगा। ये है इस क्वेश्चन का सही। अगर आप जीरो को ले लेते हो तो जीरो के केस को आप अलग से हल करोगे, जीरो के केस को आपको अलग से हल करना है। बाकी इस जगह को भरने, अब जीरो वाला तो मैंने निकाल लिया, अब जीरो को भूल जाओ, तो आखिरी जगह को भरने के तीन तरीके हैं। फिर अगर जो नंबर इधर आ गया, एक नंबर वो हटा दो, इनमें सपोज दो आ गया उसको हटाओ, जीरो वैसे ही नहीं आ सकता तो बचे पांच, पर जीरो इधर नहीं आ सकता, इधर तो आ सकता है, तो फिर से कितने तरीके हो गए पांच, ठीक, तो सेवेंटी फाइव नंबर ये हो जाएंगे, ठीक। अगला है how many three digit numbers are there which are divisible by five। तीन अंक की कितनी संख्याएं होती हैं जो बेटा जी पांच से डिवाइड होती हैं?
देखो आखिरी जगह को भरने के दो तरीके, या तो जीरो आ सकता है या तो पांच। कोई भी नंबर पांच से कब डिवाइड होता है? जब आखिरी में या तो जीरो होता है या तो पांच। पहले दस अंक होते हैं टोटल, पहले वाले नंबर पे जीरो नहीं आ सकता, नौ वैल्यूज, यहां पर कोई भी दस अंक आ सकते हैं। तो टोटल 180 नंबर ऐसे होते हैं जो पांच से डिवाइड होते हैं। खत्म बात। भाई आखिरी जगह को भरने के दो ही तरीके हैं, या तो जीरो आएगा या तो फाइव। पहली जगह को भरने के नौ तरीके, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और नौ। बीच वाली जगह को भरने के दस तरीके की जीरो भी आ सकता है बीच में, तो तो सौ से लेके नौ सौ पंचानवे तक टोटल 180 नंबर बनेंगे जो पांच से डिवाइड होते होंगे। बोलो बात समझ में आ रही है सभी बच्चों को? ठीक, चलिए सुनिएगा, आप बात करते हैं सर्कुलर परम्यूटेशन। सर्कुलर परम्यूटेशन की, जैसे मैंने आपसे कहा कि चार लोग हैं, फोर मैन, इन्हें एक राउंड टेबल, राउंड टेबल के चारों ओर बिठाने के कितने तरीके हैं? चार लोग मतलब ए बी सी डी मान लो आप, इनको एक सर्कुलर टेबल के चारों ओर बिठाने के कितने तरीके हैं? बेटा सर्कुलर परम्यूटेशन को आप कैसे हल करोगे? कितने तरीके से चार लोगों को एक राउंड टेबल के इर्द गिर्द बिठाया जा सकता है? तो देखो ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए ध्यान से समझना कि ये चार लोग हैं कि मैंने इधर ए को बिठाया, इधर बी को बिठाया, इधर सी को बिठाया, इधर डी को बिठाया। फिर मैंने क्या किया, ए को इधर बिठा दिया, बी को इधर बिठा दिया, सी को इधर बिठा दिया, डी को इधर बिठा दिया। तो आप मेरे को ये बताओ कि ये जो दो तरीके, कंडीशन नंबर वन और कंडीशन नंबर टू, ये सेम है कि अलग अलग है? ये बता दो आप बस, ये दोनों कंडीशंस सेम है या अलग अलग हैं, ये बताओ आप लोग। हाँ जी, कोई बच्चा बताएगा भाई? बिल्कुल शंकर जी एकदम सही कह रहे हो कि दोनों कंडीशंस क्या हैं, सेम है। सत्यप्रकाश जी भी सही कह रहे हैं। कैसे सेम है कि बेटा हमने क्या किया, बस टेबल को 90 डिग्री रोटेट कर दिया, पर ए के बगल में लेफ्ट में बी, राइट में डी, ये सॉरी लेफ्ट में डी राइट में बी, इधर भी तो देखो ए के राइट में बी है, लेफ्ट में डी है, तो ये तो बिल्कुल सेम है, इनमें कोई अंतर थोड़ी ना है। ये तो हमने क्या कर दिया, बस 90 डिग्री रोटेट कर दिया, पर अगल बगल के व्यक्ति तो क्या बराबर, देखो ए के सामने इधर भी सी है, इधर भी सी है, बी के सामने इधर भी डी है, इधर भी बी के सामने डी है, तो ये तो दोनों सेम कंडीशंस हैं। अब अगर आप ऐसे रोटेट ही करते रह जाओगे तो, तो फिर आप पॉसिबल वैल्यूज कैसे निकालोगे? तो आप क्या करो, आप ऐसे चार लोगों को बिठाना है अगर, तो आप किसी भी एक आदमी को आप क्या करो बेटा जी फिक्स। सपोज ए को आपने क्या कर दिया फिक्स, ए को हमने क्या कर दिया फिक्स। बिल्कुल मीरा जी आप सही कह रहे हैं। ऐसे केस में आप क्या करोगे, एक आदमी को फिक्स, बाकी तीन लोगों को तीन जगह पे बिठाने के कितने तरीके हैं, तो आप कहोगे सर थ्री फैक्टोरियल। तीन लोगों को तीन जगह पे बिठाने के कितने तरीके, कि एक आदमी को फिक्स कर दो, नहीं तो यही आदमी सबको लेके घूमता रहेगा इधर का उधर। तो एक पोजीशन फिक्स करके बाकी तीन लोगों को बिठाओ आप, जैसे बी सी डी हो गया, या फिर बी इधर है तो सी ऊपर चला गया, डी इधर आ गया, है ना। इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, टोटल थ्री फैक्टोरियल तरीके से तीन लोगों को अरेंज कर सकते हो। थ्री फैक्टोरियल तरीकों से तीन लोगों को हम अरेंज कर सकते हैं। तो थ्री फैक्टोरियल मतलब सिक्स, तो मतलब सर्कुलर परम्यूटेशन में एक आदमी फिक्स हो जाएगा। तो number of ways of round table का अगर कभी भी क्वेश्चन आएगा, राउंड टेबल का कभी भी क्वेश्चन आएगा तो एन माइनस वन फैक्टोरियल आपको करना है। कितना करना है? एन माइनस वन फैक्टोरियल। यह है सर्कुलर परम्यूटेशन के लिए, ठीक है जी। राउंड टेबल में जब भी बिठाना है, सर्कल में किन्हीं को भी बिठाना है तो एन माइनस वन फैक्टोरियल। मैं कहूँ कि दस लोगों को बिठाने के कितने तरीके, तो आप कहोगे सर नाइन फैक्टोरियल। मैं कहूँ आठ लोगों को बिठाने के कितने तरीके, तो आप कहोगे सर सेवन फैक्टोरियल, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया। अब थोड़े कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन, जैसे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हो रही है, दस मेंबर हैं, दस मेंबर हैं, तो कितने तरीके से आप दस मेंबर को बिठाओगे यदि अगर इनमें ए और बी हमेशा साथ में बैठें? अगर ए और बी हमेशा क्या बैठेंगे, अगर साथ में बैठेंगे तो दस लोगों को बिठाने के कितने तरीके? इसमें दस ही लोगों में ए और बी दो व्यक्ति हैं जिनको साथ में बैठना है, ठीक। तो अगर बेटा जी ध्यान से समझना, अगर दस में से ए और बी को साथ बिठाना ही है तो ए और बी को आप कर दो कंबाइन, इनको आप सिंगल यूनिट मान लो, तो बचे आठ लोग और। भाई दस लोग थे तो दस में से ए और बी दो को मैंने एक ही मान लिया, साथ में बिठा दिया, तो बचे आठ लोग और, तो टोटल कितने, आठ लोग ए और एक जोड़ा ए और बी, तो टोटल नौ मेंबर आप गिनो। सिर्फ नौ मेंबर को बिठाने के तरीके एट फैक्टोरियल पर ए और बी आपस में अपनी जगह बदल सकते हैं, है तो साथ में, पर ए और बी आपस में अपनी जगह बदल सकते हैं तो इंटू टू, तो एट फैक्टोरियल इंटू टू आपके क्वेश्चन का सही आंसर होगा। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं?
राकेश जी सेवन फैक्टोरियल नहीं, एट फैक्टोरियल इंटू टू होगा ना, कि वैसे दस लोग थे, दस में से मैंने ए और बी को सिंगल यूनिट मान लिया, दस में से मैंने ए और बी को बेटा जी क्या मान लिया, सिंगल यूनिट मान लिया, ए और बी को एक साथ मान लिया तो एक ये हो गया और आठ लोग वैसे बचे तो टोटल नौ मेंबर हो गए। नौ मेंबर को बिठाने के तरीके एट फैक्टोरियल और टू किस लिए कि ए और बी आपस में अपनी जगह बदल सकते हैं, है ना। अब दस मेंबर हैं, ए बी सी तीनों साथ में होने चाहिए, ए बी सी टुगेदर तीनों साथ में बैठेंगे। ए बी सी अगर साथ में बैठेंगे तो कितने तरीके हैं बोलो? बिल्कुल two means two factorial, Rakesh ji आप सही कह रहे हो। Seven factorial into three factorial, factorial आएगा ना बेटा जी साथ में, वो टू फैक्टोरियल और टू तो सेम होता है इसलिए मैंने इंटू में टू लिख दिया था, पर आएगा तो फैक्टोरियल ना, तीन लोग तीन फैक्टोरियल तरीके से अरेंज होंगे। देखो एबीसी को हमने क्या कर दिया, सिंगल यूनिट मान लिया, बचे सात मेंबर और एक मेंबर ये और सात मेंबर ये, टोटल हो गए आठ मेंबर। आठ मेंबर को बिठाने के सेवन फैक्टोरियल तरीके पर एबीसी आपस में तो अरेंज हो सकते हैं थ्री फैक्टोरियल तरीके से, है ना। बिल्कुल शंकर जी एकदम सही, सेवन फैक्टोरियल इंटू सिक्स लिख सकते हो आप, बिल्कुल सही राकेश जी, बिल्कुल सही। अगला है ten member, A is always between B and C. A हमेशा बी और सी के बीच में बैठेगा, ए हमेशा बी और सी के बीच में ही बैठेगा, ये तीनों लोग एक साथ बैठेंगे और ए क्या होना चाहिए, बी और सी के बीच में होना चाहिए। बोलो कोई आंसर किसी बच्चे का? देखो ए बी और सी के बीच में बैठेगा तो ए बी सी आएंगे तो एक साथ, ठीक है राकेश जी, चेक करते हैं। देखो एबीसी आएंगे तो एक साथ, पर ए कहां आएगा, बीच में आएगा। ए कहां आएगा, बी और सी के बीच में। तो ये हो गई सिंगल यूनिट। सात मेंबर बचे तो सात ये और एक ये, तो आठ मेंबर। आठ मेंबर के तरीके हो गए सेवन फैक्टोरियल। बिल्कुल सही मीरा जी, बिल्कुल सही राकेश जी। पर सात फैक्टोरियल तो ठीक है, पर बी और सी तो अब ए नहीं हिल सकता, पर बी और सी तो अपनी जगह बदल सकते हैं ना। तो इंटू में टू फैक्टोरियल लिखो या टू लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, सेवन फैक्टोरियल इंटू टू। भाई बी और सी बिल्कुल सही, बी और सी अपनी जगह तो आपस में बदल सकते हैं ना, ए तो बीच में ही रहेगा, पर बी और सी तो इधर और उधर आ सकते हैं ना, तो इंटू में टू फैक्टोरियल है टू आप लिखोगे। बहुत बढ़िया, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेकलेस। नेकलेस की कंडीशन क्या होती है? जैसे आपके पास बेटा जी एक नेकलेस बनाना है आपको, उस नेकलेस में आपके पास चार मोती हैं, चार मोतियों का उपयोग करना है। एक आपके पास रेड कलर का है, ठीक, एक अपन ने ले लिया उसमें ग्रीन कलर का मोती, एक अपन ने उसमें ले लिया, बहुत ध्यान से समझनी है आपको कंडीशन, ब्लू कलर का मोती है, और एक अपन ने ले लिया ब्लैक कलर का मोती। चार मोती से अपन ने क्या बनाना है, एक नेकलेस बनाना है। कौन से कौन से कलर के मोती हैं अपने पास? एक रेड है बेटा, एक ग्रीन है, एक ब्लैक है और एक ब्लू है। चार मोतियों से आपको नेकलेस बनाना है, तो कितने तरीके से बनाया जा सकता है? तो उसके लिए आप मेरी बात को ध्यान से समझना। मैं एक और नेकलेस डिजाइन कर रहा हूं इन्हीं चार मोतियों से, आप बताना कि दोनों अलग अलग ही सेम है। जैसे ये आ गया इधर ब्लू, इधर आ गया एक ब्लैक और ये आ गया ग्रीन मोती। आप ये बताओ कि ये दोनों नेकलेस सेम है कि अलग अलग हैं, ये बताओ आप। ये दोनों नेकलेस बेटा जी सेम है या अलग अलग हैं, बोलो हाँ या ना। कौन बच्चा बताएगा, बोलो भाई। डिफरेंट है। मीरा जी ने कहा है कि ये दोनों नेकलेस डिफरेंट है, है ना, अलग है। राकेश जी भी कह रहे हैं अलग है। बेटा आप मेरी बात को समझना, अगर मैं इसी नेकलेस को, ये वाला जो नेकलेस है, अगर मैं इसको पलटा दूं, अगर मैं इसको, जो भी बच्चे, अच्छा सत्य प्रकाश जी कह रहे हैं सेम है, बेटा मेरी बात को समझना, अगर मैं इस नेकलेस को क्या कर दूं, पलट दूं, पलट दें, अगर मेरे हाथों के ऊपर फोकस कीजिएगा, अगर मैं उसको पलट दूंगा, अगर मैं उसको रोटेट कर दूंगा, तो क्या यही नहीं बनेगा? बात समझ में आ रही है कि नहीं?
देखो ना, अगर आप इसे पलटोगे बेटा इसकी मिरर इमेज बन जाएगी ना, तो पलटने पे जो लाल, ये लाल और हरा है वो इधर चला जाएगा, नीला और काला इधर आ जाएगा। तो ये तो एक ही नेकलेस है ना, उसी को तो मैंने पलट दिया है, एक ही नेकलेस है। अगर रोटेट करेंगे तो बिल्कुल सही बात है, सेम है। तो जैसे आप हार वगैरह पहनते हो, जैसे फूलों की माला पहन रहे हो, तो क्या उसमें कुछ ऐसा होता है कि उल्टा है या सीधा है? भाई अगर आपके पास फूलों की माला है, है ना, तो क्या उसमें ऐसा होता है कि जैसे गेंदे के फूल की माला बनती है तो उसमें ऐसा होता है कि ऐसे ही पहनेंगे तो सीधा है, ऐसे पहनेंगे उस कुछ भी सीधा उल्टा थोड़ी होता है नेकलेस में। नेकलेस के केस में कोई भी सीधा उल्टा नहीं होता। तो अगर आपके पास ये कंडीशन है तो इसको अगर पलटोगे तो ये वाली कंडीशन बन जाएगी, पर ये है तो एक ही चीज, है तो एक ही चीज। तो इसीलिए सर्कुलर अरेंजमेंट तो है, n माइनस वन फैक्टोरियल तो होगा बेटा जी, पर डिवाइडेड बाय टू भी करना पड़ेगा, क्योंकि मिरर इमेज की वजह से कंडीशंस क्या हो जाएंगे। आपको देखने में ये दो चीजें अलग-अलग लग रही हैं, पर ये दोनों चीजें हैं क्या? ये दोनों चीजें बेटा जी सेम है। तो नेकलेस के केस में फॉर्मूला होगा n माइनस वन फैक्टोरियल। बिल्कुल देखो सत्यप्रकाश जी, आ, ऐसे केस में वही है कि आप अगर फॉर्मूला लगा रहे हो n माइनस वन फैक्टोरियल, तो उसमें ये वाली कंडीशन और ये वाली कंडीशन अलग-अलग काउंट हो जाएगी ना। भाई आपने n माइनस वन फैक्टोरियल लगाया तो आपके पास तो ये तो कंडीशन अलग-अलग काउंट हो रही है, पर ये है तो एक्चुअल में क्या है, ये है तो सेम ही, तो डिवाइडेड बाय टू करो आप, इनको अलग को तो सेम करना पड़ेगा, तो डिवाइडेड बाय टू। जबकि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में आप टेबल को पलट के थोड़ी बिठा सकते हो आदमियों को, नेकलेस को आप पलट के पहन सकते हो, व्यक्तियों को या टेबल को पलट नहीं सकते हम। तो राउंड टेबल में सिर्फ n माइनस वन बाय टू होता है, पर यहां पर सीधा सीधा नेकलेस में n minus one factorial divided by two होगा जब भी नेकलेस बनेगा। तो मैं अगर आपसे कहूं कि सेवन डिफरेंट, सेवन डिफरेंट मोती हैं आपके पास, बीड्स हैं, तो सेवन डिफरेंट बीड्स से आप कितने बना सकते हो नेकलेस? तो आप कहोगे sir seven minus one six factorial by two, तो सात सौ बीस बटा दो, सात सौ बीस बटा दो मतलब तीन सौ साठ आंसर है, है ना। तो ये है आपका नेकलेस। नेकलेस वाले में कोई ज्यादा हेर फेर आता नहीं, कुछ भी घुमाया फिराया नहीं जाता है। अब अगर कुछ घुमाएगा फिराएगा भी कि जैसे रेड और ब्लैक मोती को एक साथ रखना है, है ना, टोटल सेवन है बीड्स, अगर टोटल सेवन है जिसमें से रेड और ब्लैक को एक साथ रखना है, तो रेड और ब्लैक को आप क्या मान लोगे, रेड और ब्लैक को सिंगल यूनिट मान लोगे, बचे पांच मोती, तो एक यूनिट ये, पांच ये, तो छह मोती को अरेंज करने के कितने, छह मोती को अरेंज करने के फाइव फैक्टोरियल तरीके डिवाइडेड बाय टू, पर रेड और ब्लैक आपस में अरेंज हो सकते हैं तो उसके लिए इंटू टू, तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा बेटा जी, फाइव फैक्टोरियल।
क्योंकि रेड और ब्लैक अगर आपके पास है तो उनको मैंने सिंगल यूनिट माना, पांच मोती अलग से हैं, तो पांच मोती ये और एक ये, तो टोटल छह मोती हो गए। छह को अरेंज करने के तरीके होंगे फाइव फैक्टोरियल बाय टू, क्योंकि नेकलेस में बाय टू तो करना है, पर रेड और ब्लैक आपस में अरेंज होंगे तो इन टू में टू कर दो, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा बेटा? है बिल्कुल सेम वही जो आप राउंड टेबल में कर रहे थे वही करना, बस अपॉन में टू लगाते जाना, नेकलेस के हर क्वेश्चन में अपॉन में टू लगा देना। बात समझ में आ रही है क्या सभी बच्चों को? चलिए ठीक, तो बेटा यहां पर होता है आपका क्रमचय और संचय समाप्त। प्रैक्टिस आप लोग कर ही लोगे, तो परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन आपका यहां पे खत्म हो जाता है। ठीक, जितना मैंने करवाया उससे बाहर आपको कुछ भी नहीं देखना। तो कल से अपन स्टार्ट करेंगे भैया जी अगला टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे डीआई में आपको पढ़ाने की कोशिश करूंगा। डीआई का जैसे मेरे पास कंटेंट बन जाएगा तो मैं डेटा इंटरप्रिटेशन आपको पढ़ाऊंगा, तो उसी के साथ साथ हमारा मैथ खत्म हो जाएगा। जैसे डीआई होगा मैथ खत्म, फिर रीजनिंग में पजल वगैरह अपन और कर लेंगे, है ना। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सभी विद्यार्थियों का।